नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, मैं अजीत पांडे आपके लिए इस वीडियो में GK जीएस के 100 एमसीक्यू क्वेश्चंस वाले पैटर्न को one liner फॉर्मेट में लेकर आया हूं। ये 100 क्वेश्चंस 10 मिनट में कंप्लीट हो जाएंगे क्योंकि one liner है और सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको रट लीजिएगा। आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा वीडियो आपके लिए। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में 1931 में बनी पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? तो भारत में 1931 में बनी पहली सवाक फिल्म आलम आरा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम न्यूट्रॉन रिएक्टर कामिनी कहां पर स्थित है? तो भारत का प्रथम न्यूट्रॉन रिएक्टर कामिनी कल्पक्कम में स्थित है। नेक्स्ट, समाचारों में बहुचर्चित वाडा कोड किससे संबंधित है? तो world anti doping agency वाडा जो है खेलों में नशीले पदार्थ को जो भी खिलाड़ी लेते हैं उनको पकड़ने का काम करती है। अगला प्रश्न, भारत ने किस वर्ष और कहां हुए ओलंपिक खेलों में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था? तो भारत ने 1928 एम्स्टर्डम में हुए ओलंपिक खेल में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पर है? तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय बेंगलुरु में है। भारतीय वायुसेना कितनी कमानों में संगठित की गई है? तो भारतीय वायुसेना पांच कमानों में संगठित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने पहला ओलंपिक हॉकी स्वर्ण पदक कहां पर जीता था? तो भारत ने पहला ओलंपिक हॉकी स्वर्ण पदक एम्स्टर्डम में जीता था। नेक्स्ट देखते हैं, भारत की किस महिला ने सर्वप्रथम मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था? तो भारत की महिला रीता फारिया ने सर्वप्रथम मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था। भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा का जो विभाजन है वो किस नाम से जाना जाता है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा सीमा के विभाजन के नाम से जानी जाती है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट पिच की लंबाई मीटर में बीस दशमलव एक दो मीटर होती है। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले पहले भारतीय नगेंद्र सिंह जी थे। संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहां पर है? तो संसार का सबसे बड़ा मंदिर कंबोडिया में स्थित है। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? तो राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन चार वर्षों के अंतराल पर किया जाता है। भारत में वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च कौन सा पुरस्कार है? तो भारत में वीरता के लिए परमवीर चक्र प्रदान किया जाता है। पंकज आडवाणी कौन से खेल से संबंधित हैं? तो पंकज आडवाणी जो है बिलियर्ड्स खेलते हैं। राष्ट्रगीत बंकिम चंद्र चटर्जी की किस उपन्यास से लिया गया है? तो राष्ट्रगीत बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ से लिया गया है। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कौन सा है? तो भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर अप्सरा है। प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी उनका नाम क्या है? तो प्रथम भारतीय नारी जो कि एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी उनका नाम है बछेंद्री पाल।
बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बोरलॉग पुरस्कार पक्षी विज्ञान, माफ करिएगा, कृषि विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। Next question, national school of design कहां पर है? तो नेशनल स्कूल ऑफ डिजाइन जो है पुणे में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न अलंकरण सर्वप्रथम किसे प्रदान किया गया था? तो भारत रत्न अलंकरण सबसे पहले सी राजा गोपालाचारी जी को प्रदान किया गया था। एक किलोबाइट में कितने बाइट्स होते हैं? तो एक किलोबाइट में 1024 बाइट्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरदर्शन द्वारा रंगीन टेलीविजन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो दूरदर्शन के द्वारा 1982 में रंगीन टेलीविजन की शुरुआत की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कहां पर स्थित है? तो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार नई दिल्ली में या दिल्ली में स्थित है। शक संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो 78 ईस्वी में शक संवत प्रारंभ हुआ था। वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर रैंक का अधिकारी नौसेना के किस ऑफिसर के समान रैंक का होता है? तो वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर रैंक का अधिकारी नौसेना में लेफ्टिनेंट ऑफिसर के रैंक के समान होता है। ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है? तो ऑटोबायोग्राफी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू जी ने लिखी है। पोंगल उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो पोंगल उत्सव का संबंध तमिलनाडु राज्य से है। आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कब कहां प्रारंभ हुआ? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन नाइन एटीन नाइन्टी सिक्स में एथेंस यूनान में प्रारंभ हुआ। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी साहित्य के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार सबसे पहले मिला था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्यावधि कितने वर्ष की होती है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्यावधि 9 वर्ष की होती है। बिहू का संबंध किस राज्य से है? तो बिहू का संबंध असम राज्य से है। प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामास्की किस देश से संबंधित हैं? तो प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामास्की अमेरिका से संबंधित हैं। जियाना किस देश की संवाद एजेंसी है? तो जियाना जो है जिम्बाब्वे की संवाद एजेंसी है। देश में सबसे ज़्यादा एटीएम किस बैंक के हैं? तो देश में सबसे ज़्यादा एटीएम एसबीआई के हैं। ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग शतरंज में किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में थॉमस कप दिया जाता है, कौन सा है वह चैंपियनशिप? तो वो है बैडमिंटन। तो बैडमिंटन में थॉमस कप दिया जाता है। भारत और रूस के बीच में आपसी सहयोग से निर्मित भारत की पहली क्रूज मिसाइल कौन सी है? तो भारत और रूस के आपसी सहयोग से निर्मित भारत की पहली क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल है। सूर्योदय के नाम से, सूर्योदय के देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो जापान जो है सूर्योदय का देश के नाम से प्रसिद्ध है। रोजर फेडरर किस खेल के लिए विख्यात हैं? तो रोजर फेडरर टेनिस खेलने के लिए विख्यात हैं। आंग्ल अमेरिका के सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? तो माउंट मैकिनले आंग्ल अमेरिका के सर्वोच्च शिखर का नाम है। कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य में है? तो पंबन द्वीप रामेश्वरम भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाते हैं? तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। चीन में लाल क्रांति कब शुरू हुई थी? तो चीन में लाल क्रांति नाइनटीन एटी, 1949 में हुई थी। शतरंज के बोर्ड में कुल खानों की संख्या कितनी होती है? तो शतरंज के बोर्ड में कुल 64 खाने होते हैं।
भारत का प्रथम महिला शासिका कौन थी? तो भारत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान थी। नेटवेस्ट ट्रॉफी किस खेल में दी जाती है? तो नेटवेस्ट ट्रॉफी क्रिकेट खेल में दी जाती है। ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी नाम किस वर्ष दिया गया? तो वर्ष 1957 में ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी नाम दिया गया। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को एक्टियोमीटर कहा जाता है। भारत रत्न से किस विदेशी को सर्वप्रथम सम्मानित किया गया? तो भारत रत्न से खान अब्दुल गफ्फार खान को सबसे पहले सम्मानित किया गया। शुष्क क्षेत्रीय वानिकी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो शुष्क क्षेत्रीय वानिकी अनुसंधान संस्थान जोधपुर में स्थित है। गोदान और गबन किस लेखक की रचनाएं हैं? तो गोदान और गबन मुंशी प्रेमचंद की रचनाएं हैं। विश्व में किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो विश्व में किसी भी देश की पहली प्रधानमंत्री महिला श्री माओ भंडार नायके बनी थी। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को हर साल संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। कबड्डी खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो कबड्डी खेल में खिलाड़ियों की संख्या सात होती है। हिंदी भाषी भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? तो हिंदी भाषी भारतीयों का प्रतिशत लगभग 45 प्रतिशत है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 5 अक्टूबर को विश्व परिवेश दिवस मनाया जाता है। भारत में विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली पहली मिसाइल कौन सी है? तो भारत में निर्मित सतह से सतह पर मार करने वाली पहली मिसाइल पृथ्वी है। भारतीय मिसाइल परीक्षण चांदीपुर कहां पर है? तो भारतीय मिसाइल परीक्षण स्थल चांदीपुर जो है ओडिशा में स्थित है। कौन सा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जो पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए दिया जाता है। भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना कब हुई? तो वर्ष 1948 में भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना हुई। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? तो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह जो है सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ से लिया गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1953 में केंद्रीय जांच ब्यूरो की स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला लखनऊ में स्थित है। भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र कौन सा है? तो सैन मैरिनो का लोकतंत्र विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र है। बैटिंग ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो बैटिंग ब्लॉक शब्दावली कबड्डी खेल से संबंधित है। दक्षिणी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला व्यक्ति कौन था? तो एमंडसेन दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला सर्वप्रथम व्यक्ति था।
संयुक्त राष्ट्र महासंघ की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो संयुक्त राष्ट्र महासंघ की प्रथम महिला अध्यक्ष विजय लक्ष्मी पंडित जी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विवादास्पद किताब सैटेनिक वर्सेस के लेखक कौन हैं? तो विवादास्पद किताब सैटेनिक वर्सेस के लेखक सलमान रुश्दी जी हैं। शोरा किस देश की संसद को कहते हैं? तो अफगानिस्तान की संसद को शोरा कहा जाता है। देश का सबसे ऊंचा टीवी टावर कहां पर है? तो भोपाल मध्य प्रदेश में देश का सबसे ऊंचा टीवी टावर है। मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? तो मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय विनोबा भावे थे। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाते हैं? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है। पोलो खेल में कुल कितने खिलाड़ी भाग लेते हैं? तो पोलो खेल में कुल चार खिलाड़ी भाग लेते हैं। गीत सेठी का संबंध कौन से खेल से है? तो गीत सेठी स्नूकर में पारंगत खिलाड़ी हैं। गिद्दा नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो गिद्दा का संबंध पंजाब राज्य से है। कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई थी? तो 1997 में बिम्स्टेक की स्थापना हुई थी। भारत में टेलीविजन की शुरुआत कब हुई? तो भारत में टेलीविजन की शुरुआत 15 सितंबर 1959 को हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय द हैग में है। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल में होता है? तो ओलंपिक खेलों का आयोजन चार वर्ष के अंतराल में होता है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कुल तीलियों की संख्या कितनी है? तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कुल तीलियों की संख्या जो है चौबीस है। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? तो चंद्रकांता उपन्यास के लेखक देवकी नंदन खत्री जी हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र के कार्य के लिए दिया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य क्षेत्र में कार्य के लिए दिया जाता है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना कब हुई? तो 1953 में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना हुई। हिंदुओं का सर्वाधिक अनुपात किस राज्य में है? तो उड़ीसा राज्य में हिंदुओं का सर्वाधिक अनुपात है। प्रसिद्ध जगन्नाथ उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो प्रसिद्ध जगन्नाथ उत्सव का संबंध उड़ीसा राज्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे जी मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय थे। नौसेना एकेडमी कहां पर है? तो नौसेना एकेडमी गोवा में स्थित है। रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाते हैं? तो विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को मनाते हैं। अगला प्रश्न, विश्व श्रमिक दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व श्रमिक दिवस 1 मई को मनाया जाता है। राष्ट्रीय पंचायत कहाँ की संसद को कहते हैं? तो राष्ट्रीय पंचायत नेपाल की संसद को कहा जाता है। रूबल कहाँ की मुद्रा है? तो रूबल रूस की मुद्रा है। भारत का फिल्म निर्माण में विश्व में कौन सा स्थान है? भारत का फिल्म निर्माण में विश्व में प्रथम स्थान है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। भारत द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह कौन सा था? तो आर्यभट्ट भारत के द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह था। आसियान का मुख्यालय कहां पर है? आसियान का मुख्यालय जकार्ता में है। भारत के रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट प्रोग्राम के जनक कौन हैं? तो के कस्तूरी रंगन जी हैं। राजस्थान का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे आपको हाँ, बेल आइकन ऑन करके ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। कमेंट करके मुझे ये भी बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। नोटिफिकेशन ऑन कर लेना जिससे आपको तीनों ऑफलाइन वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले। चैनल पर पांच लाइव क्लास होती हैं, तीन ऑफलाइन वीडियो अपलोड होते हैं। लाइव क्लास होती है सुबह सात बजे और रात में आठ बजे होती है GK की, सुबह ग्यारह बजे और शाम को पाँच बजे होती है साइंस की, और रोज़ दोपहर में दो बजे करंट अफेयर्स की। तो ये पांच क्लासेस हैं। इन क्लासेस में आप फ्री आ सकते हैं पर डे पढ़ने के लिए। टेस्ट सेट पेपर भी फ्री हैं, रोज़ अपलोड होते हैं। एक टेस्ट सेट पेपर सुबह सात बजे अपलोड होता है, एक रात में आठ बजे और एक रात में दस बजे। ये ऑफलाइन वीडियो होते हैं, ये दस मिनट, बारह मिनट, तेरह मिनट के ऑफलाइन वीडियो होते हैं और लाइव क्लासेस एक से डेढ़ घंटे की होती हैं। तो आप इन सब में आ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ध्यान से कर लीजिएगा। इससे पहले वाले वीडियोस देखने के लिए आप हमें कमेंट करें, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे, या आप खुद भी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा वीडियो आपके लिए, हमें आपके कमेंट का इंतजार है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।